वेल, दोस्तों नमस्कार, मैं Raj Mehra आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊं, अगर आप भी अपनी कॉल रिकॉर्डिंग को वापस लाना चाहते हैं, अगर आपसे गलती से आपकी कॉल रिकॉर्डिंग है वो डिलीट हो चुकी है तो आप इजीली अपनी फ़ोन से वापस ला सकते हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पे रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेना है। रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में आपने जितनी भी कॉल की है उनकी रिकॉर्डिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगी। अब आपको मैं सबसे पहले इन कॉल रिकॉर्डिंग को डिलीट करके दिखा देता हूँ। यहाँ से हम स्टेप बाय स्टेप इन सभी कॉल रिकॉर्डिंग को डिलीट कर लेते हैं। उसके बाद में अब आपको इसको वापस निकालना है तो आपको क्या करना है, ऊपर जो सेटिंग का आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है। सेटिंग के आइकन पे क्लिक करने के बाद में अब आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिसेंटली डिलीट आइटम्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद में आपके सामने जितनी भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट हुई है वो यहाँ पे शो हो रही है। अब आपको जो रिकॉर्डिंग चाहिए उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के लिए आपको रिकॉर्डिंग पे होल्ड प्रेस करके रखना है। उसके बाद में आपको जो रिकॉर्डिंग चाहिए उस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद में नीचे आपको देखने को मिलेगा रिस्टोर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। रिस्टोर पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपकी फ़ाइल में ये रिकॉर्डिंग है वो वापस आ जाएगी। और गाइस आपको बता दूं कि अगर आपकी फ़ाइल से कोई रिकॉर्डिंग डिलीट हो चुकी है तो वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो आज के वीडियो में बस नहीं, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।